हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर आप गूगल पे में अपना bank account लिंक कर रहे हैं यानी कि ऐड कर रहे हैं तो वो ऐड नहीं हो रहा है और आपके सामने कुछ इस तरीके से आ रहा है कॉल not fold account, ठीक है। तो इस तरह की प्रॉब्लम है कब देखने को मिलती है और हमारा नंबर भी वही है जो कि bank account में लगा है। तो चलिए जान लेते हैं। जैसे कि हम ट्राई नाउ पर सिंपली क्लिक करते हैं, उसके बाद में आपका जो भी बैंक है वो बैंक आप सेलेक्ट करेंगे और आप यहाँ पर कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कुछ इस तरीके से आ जाता है, ठीक है। तो इसके लिए आपको सिंपली करना क्या है, हम यहाँ से सिंपली इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर कुछ स्टेप देखने को मिल जाते हैं कि आप किस तरीके से यहाँ पर अपने bank account को ऐड कर सकते हैं, जौन सा भी आपका bank account है, ठीक है। जैसे कि मेरा यहाँ पर बी ओ बी, ठीक है, इस पर मैं सिंपली क्लिक करता हूँ। इस पर आपको देखने को मिल जाएंगे कि आखिर ये सर्विस यानी कि आपको बैंक किस तरीके से अटैच करना है इस एप्लीकेशन में, ठीक है। आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, वरना आप फ़ोन की सेटिंग्स में जाएंगे और आपको सर्च बार में लिख देना है ऐप लिस्ट, ठीक है, या फिर ऐप मैनेजर। तो मैं यहाँ पर ऐप लिख देता हूँ और उसके बाद में ऐप से रिलेटेड जितनी भी सेटिंग्स होंगी मेरे फ़ोन में आ जाएंगी। उसके बाद मैं ऐप पर सिंपली क्लिक करूँगा, जितने भी ऐप्स होंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। मैं यहाँ पर सिंपली गूगल पे को क्लिक करूँगा और जिसका डाटा है स्टोरेज वो सिंपली इसे क्लियर कर दूंगा, ठीक है, जो कि आप ऊपर में देख पा रहे हैं। इस पर मैं सिंपली क्लिक करता हूँ। उसके बाद में ये एप्लीकेशन कुछ आपके सामने इस तरीके से आएगा और आपको यहाँ से कट कर देना है। अब ये एप्लीकेशन बिल्कुल नए सिरे से काम करेगी, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर गूगल पे को सिंपली ओपन करेंगे। अपना mobile number डाल के यहाँ पर वेरीफाई कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना mobile number डाल के परमिशन दे के और अपना mobile number डाल के यहाँ पर वेरीफाई कर लेता हूँ। आगे का प्रोसेस अब हम जानेंगे। जैसे ही वेरीफाई हो जाएगा तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा। आपको यहाँ पर ऐड bank account, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। जो भी आपका बैंक है वो आप यहाँ पर ऊपर में सर्च भी कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिला है उसके बाद में आप कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक करेंगे, परमिशंस को अलाउ कर देंगे, फिर परमिशंस को अलाउ कर देंगे एसएमएस वाली के लिए, क्योंकि एसएमएस की जो परमिशंस है वो ऑन होना ही चाहिए, तभी आपका जो bank account है वो लिंक होगा, ठीक है। इस तरीके से जो आपका bank account है वो यहाँ पर ऐड हो जाएगा और उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा। तो आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद में आप यहाँ पर अपना फुल नेम दे सकते हैं। अगर आपके सामने आता है कुछ इस तरीके से तब ठीक है, और नहीं आता है तो आपको यहाँ पर नाम वगैरह कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना यहाँ पर नेम दे देता हूँ।
जैसे कि कन्हई एंड लाल, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर इस पर सिंपली क्लिक कर देंगे यस पर, और आप देख पा रहे हैं कुछ इस तरीके से होगा। तो आपको इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। मैं इसे बैक कर देता हूँ, स्पेस था इसलिए नहीं हुआ, ठीक है। अब ये हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपना bank account अटैच कर सकते हैं। आप देख सकते हैं bank account अटैच हो चुका है। उसके बाद में हम यहाँ से बैलेंस चेक कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ से सिंपली अभी कट करता हूँ और होम स्क्रीन पर आकर हम बैलेंस चेक पर सिंपली क्लिक करते हैं। तो जो अभी बैंक के सर्वर हैं वो नेटवर्क है वो डाउन है, तो अभी हम यहाँ पर बैलेंस चेक नहीं कर सकते हैं। जैसे ही सर्वर ठीक हो जाएंगे तब हम बैलेंस भी यहाँ पर चेक कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप अपने google पे में bank account अटैच कर सकते हैं। video अच्छी लगी video को लाइक करें।